नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं the Khabardar news. आइए एक नजर डालते हैं कुछ खास खबरों पर।
गदर टू का भौकाल सनी देओल की फिल्म ने कमाए 400 करोड़, टूटे रिकॉर्ड्स। कोरोना लॉकडाउन के बाद से बैकफुट पर गई बॉलीवुड ने क्या जबरदस्त वापसी की है। 2023 में पठान से शुरू हुआ बॉक्स ऑफिस सक्सेस का ये सिलसिला अभी तक जारी है। बॉलीवुड के अच्छे दिन लौट आए हैं। हिंदी सिनेमा के फैंस की खुशी सातवें आसमान पर है। अगस्त में बॉलीवुड का डंका बज रहा है और इसमें सबसे बड़ा योगदान है सनी देओल की फिल्म गदर 2 का। इसकी बॉक्स ऑफिस पर हो रही ताबड़तोड़ कमाई ने हर किसी को हैरान कर दिया है। गदर 2 ने बारहवें दिन कितने कमाए, आइए जानते हैं। किसी ने नहीं सोचा होगा 22 साल बाद लौटकर तारा सिंह ऐसा भौकाल मचाएंगे। अनिल शर्मा के डायरेक्शन में बनी फिल्म गदर 2 ने बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रच दिया। मूवी ने 12 दिन में 400 करोड़ का कलेक्शन कर दिया है। सनी देओल की पहली 400 करोड़ फिल्म बनी गदर 2 हर दिन के कलेक्शन के साथ गर्दा उड़ा रही है। ट्रेड एनालिस्ट तरन आदर्श के मुताबिक सनी की मूवी ने मंगलवार को 12.1 करोड़ के करीब कमाई की है। गदर 2 के india में 400.7 करोड़ का कलेक्शन कर लिया है। दूसरे मंगलवार को फिल्म की कमाई में हल्की सी गिरावट जरूर दर्ज की गई है। बावजूद इसके फिल्म धमाल मचा रही है। वर्किंग डेज में भी गदर 2 ने मजबूत पकड़ बना रखी है। पठान को टक्कर दे रही गदर 2, गदर 2 से पहले पठान सबसे तेजी से 400 करोड़ कमाने वाली हिंदी फिल्म थी। अब गदर 2 ने पठान के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है। दोनों ही मूवी ने 12 दिन में 400 करोड़ कमाए हैं। वहीं बाहुबली 2 हिंदी ने 14 दिन में 400 करोड़ क्लब में एंट्री पाई थी। केजीएफ 2 ने 23वें दिन 400 करोड़ क्लब में दस्तक दी थी। दूसरी तरफ सनी की फिल्म ने वर्ल्ड वाइड 500 करोड़ कमा लिए हैं। सनी की फिल्म का मैजिक लोगों को क्रेजी कर रहा है। गदर 2 ने कई बड़ी ब्लॉकबस्टर्स को कमाई में पछाड़ दिया है। सनी की फिल्म शाहरुख खान की पठान को कड़ी टक्कर दे रही है। गदर 2 जिस रफ्तार से कमाई कर रही है उसे देख लगता है अभी कई और रिकॉर्ड्स टूटने बाकी हैं। गदर 2 की बॉक्स ऑफिस सफलता के लिए जिम्मेदार कारक। गदर 2 की बॉक्स ऑफिस सफलता के लिए कई कारकों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। पहला, फिल्म की कहानी एक ऐसी कहानी है जो दर्शकों से जुड़ती है। यह एक प्रेम कहानी है जो देशभक्ति की थीम के साथ मिश्रित है। यह एक ऐसी कहानी है जो दर्शकों को अपने दिलों से अपील करती है। दूसरा, फिल्म का स्टार कास्ट शानदार है। सनी देओल ने तारा सिंह की भूमिका को फिर से जीवित किया है और उन्होंने अपने प्रशंसकों को एक बार फिर प्रभावित किया है। सनी देओल के अलावा फिल्म में ameesha patel, अनिल शर्मा और अन्य कलाकार हैं। इन सभी कलाकारों ने अपनी भूमिकाओं को बेहतरीन तरीके से निभाया। तीसरा, फिल्म के निर्देशन ने दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर दिया है। अनिल शर्मा ने एक शानदार काम किया है और उन्होंने फिल्म को एक भव्यता और भव्यता दी है जो दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर देती है। चौथा, फिल्म का प्रचार और मार्केटिंग भी बहुत प्रभावी रहा है। फिल्म के निर्माताओं ने हर संभव कोशिश की है कि फिल्म को दर्शकों तक पहुंचाया जाए और यह कामयाब भी रहा है। गदर 2 का हिंदी सिनेमा पर प्रभाव। गदर 2 की बॉक्स ऑफिस सफलता ने हिंदी सिनेमा पर एक बड़ा प्रभाव डाला है। यह फिल्म ने यह साबित कर दिया कि हिंदी फिल्में अभी भी दर्शकों को आकर्षित कर सकती हैं।
और बॉक्स ऑफिस पर धमाल मचा सकती है। यह फिल्म बॉलीवुड के लिए एक नए युग की शुरुआत का संकेत देती है। गदर 2 के भविष्य के प्रदर्शन के बारे में भविष्यवाणियां। गदर 2 की बॉक्स ऑफिस सफलता ने यह भी भविष्यवाणी की है कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर और अधिक रिकॉर्ड तोड़ सकती है। फिल्म अभी भी थिएटरों में चल रही है और यह संभावना है कि यह और भी अधिक कमाई करेगी। अगर यह ऐसा ही करती है तो यह बॉलीवुड की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक बन जाएगी। गदर 2 एक ज़बरदस्त ब्लॉकबस्टर फिल्म है जिसने हिंदी सिनेमा को नई ऊंचाइयों पर पहुंचाया है। यह फिल्म दर्शकों को मंत्रमुग्ध कर रही है और यह संभावना है कि यह और भी कमाई करेगी। यह फिल्म बॉलीवुड के लिए एक नए युग की शुरुआत का संकेत देती है।
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।